Warning sign of ENT consultation, कब हमें ENT consultation करना ही चाहिए? यस दोस्तों, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. बात करते हैं क्या वो सिम्टम्स हैं जब हमें तुरंत ENT checkup के लिए DOCTOR के पास जाना चाहिए। अगर बात करते हैं दोस्तों, ENT में आता है ear, nose एंड थ्रोट, तीन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स एंड उनका निवारण, उनका मैनेजमेंट। ear में अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले अगर आपको कंटिन्यू ear के अंदर परसिस्टेंटली डिस्चार्ज आ रहा है, कान के अंदर पानी कंटिन्यू आ रहा है, ear डिस्चार्ज कंटिन्यू है, तो हमें तुरंत DOCTOR को दिखाना चाहिए। तीन वीक या उससे ज़्यादा कंटिन्यू डिस्चार्ज है। सेकंड, हमें अगर डिक्रीज हियरिंग है, हमें कान से डिस्चार्ज भी नहीं आ रहा लेकिन उसमें डिक्रीज हियरिंग है, तो भी हमें DOCTOR को दिखाना चाहिए तुरंत ENT सर्जन को। आ, इसके अलावा अगर आपको कान से डिस्चार्ज भी है, डिक्रीज हियरिंग भी है, बट आपको सडन बहुत तेज हेडेक स्टार्ट हो गया या कान के पास में यहाँ पे गांठों का बनना हो गया, तो भी दोस्तों तुरंत हमें जो है ENT सर्जन के पास कंसल्ट करना चाहिए। बहुत बार दोस्तों आपको और कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बट अगर आपको जब आप एकांत में होते हो तो आपके कान से रिंगिंग साउंड्स लाइक जैसे कि बर्ड की चैम्बरिंग है, सही सही आवाज़ आना है, जिसको हम मेडिकल लैंग्वेज में टिनाइटिस बोलते हैं, तुरंत हमें DOCTOR को दिखा के उसकी उचित सलाह और उसका मैनेजमेंट लेना चाहिए, जिससे आगे आने वाले और दुष्परिणामों से हम बचा सकते हैं। दोस्तों ये है हमारा ear से रिलेटेड वार्निंग साइन। दोस्तों इसके अलावा हमारा जो nose है, nose से रिलेटेड कुछ वार्निंग साइन है। अगर आपको क्रॉनिक nose से ब्रीदिंग नहीं होके माउथ से ब्रीदिंग है, यानी you have a chronic nasal blockage problem, तो भी हमें तुरंत क्या है ENT DOCTOR को दिखाना चाहिए। इसके अलावा nose के अंदर फाउल स्मेलिंग है, एक nose से ब्रीदिंग हो रहा है, दूसरे nose से ब्रीदिंग नहीं हो रहा, यूनिलैटरल नेजल ऑब्स्ट्रक्शन है, स्पेशली हमारे जो छोटे बच्चे हैं, इट में कि हो सकता है उनका एक तरफ के nose में कोई फॉरेन बॉडी डली हो, जिसके कारण तुरंत ENT सर्जन को हमें दिखाना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों बहुत बार क्या है, nose से off and on chronic bleeding है, यंग मेल पेशेंट है, उसको तुरंत DOCTOR को दिखाना चाहिए, क्योंकि बहुत बार क्या है, कई बार एक एंजियोफाइब्रोमा नाम की प्रॉब्लम होती है जो मोस्टली बॉयज़ में, यंग बॉयज़ में होती है, और उसका जो है करेक्टरिस्टिक फीचर है नेजल ब्लॉकेज एंड कभी-कभी ब्लड का स्पॉट nose से आना, एंड बहुत बार क्या है डिक्रीज हियरिंग भी हो जाता है जब वो मास बड़ा हो जाता है। सो, ये nose के वार्निंग साइंस हैं। अगर आपको जो है एक सिंगल nose से डिस्चार्ज आ रहा है, दूसरे nose से नहीं आ रहा और बिल्कुल ट्रांसपेरेंट जो है पानी आ रहा है, तो भी एक वार्निंग साइन है कि हमें DOCTOR को दिखाना चाहिए। हो सकता है वो सी एस एफ राइनोरिया हो। दोस्तों, इसके अलावा अगर हम ear और nose की बात, थ्रोट का अगर हम बात करते हैं, तो एक मेन जो वार्निंग साइन है वो है कि आपको जब आप बात कर रहे हो या जैसे आपको खांसी के साथ में बहुत बार जो है ब्लड अगर आता है तो तुरंत DOCTOR को दिखाना होता है। आपकी आवाज़ के अंदर दोस्तों लंबे समय तक अगर चेंजेस हैं और इवनिंग तक जाते जाते आवाज़ फटीग हो जाती है तो भी हमें DOCTOR को तुरंत हमें दिखाना चाहिए। आ, इसके अलावा दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि जो हमारे पेशेंट्स होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, जिनको अस्थमा होता है, जो सी ओ पी डी के पेशेंट्स होते हैं, जो इनहेलर कंटिन्यू लेते हैं और उनके अगर खाने के अंदर प्रॉब्लम हो रही है, खा नहीं पा रहे, तो भी हमें तुरंत DOCTOR को दिखाना चाहिए कि बहुत बार क्या कैंडिडा फंगल इन्फेक्शन भी nose के, हमारे ear के अंदर, थ्रोट के अंदर डेवलप हो जाता है। बहुत बार दोस्तों किसी पेशेंट को, अगर कोई पेशेंट है और वो करीब जो है 50 टू 70 80 ईयर ओल्ड है, 20-30 साल से स्मोकिंग कर रहा है और उसको उसकी आवाज़ में बदलाव आने लग गया, तो भी हमें तुरंत DOCTOR को दिखाना चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो कैंसर का रूप धारण भी गले का हो सकता है। बहुत बार दोस्तों कोई हमारे नेक के अंदर कोई जाने अनजाने में कोई बड़ी सारी हम गांठ नोट करते हैं, ट्यूमर नोट करते हैं, तो तुरंत हमें DOCTOR को दिखाना चाहिए। आ, इसके अलावा दोस्तों अगर आपको क्या है कि कई बार अगर आपके ear के अंदर डिक्रीज हियरिंग है या एक खाली जिधर गले में प्रॉब्लम है उसी की तरफ कान में भी दर्द हो रहा है, तो भी ये भी एक वार्निंग साइन है जिससे हमें तुरंत क्या है DOCTOR को दिखाना चाहिए। सो दोस्तों ear nose throat से रिलेटेड ये वो वार्निंग साइन है जब तुरंत हमें एक्टिव होके और हमें DOCTOR के पास दिखाएं, क्योंकि अगर कोई डिजीज़ प्राइमरी स्टेज में डायग्नोसिस होती है तो उसका ट्रीटमेंट बहुत ईजी होता है एंड मोस्ट प्रोबेबली वो क्योरेबल होती है। बट वही डिजीज़ अगर वो थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ स्टेज में पहुंच जाती है तो दोस्तों वो क्योरेबल नहीं होती है और हमें बहुत सारे दुष्परिणामों का सहन करना होता है। बहुत बार क्या है कि सब कुछ करने के बाद में भी हमें जो है वो अच्छे इलाज करना मुमकिन नहीं होता है, ये DOCTOR के लिए भी नहीं है। So this information regarding the warning sign of ENT consultation is useful for you. You can share your friend, family and colleagues. Thank you.